दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण और राधा का संबंध आमतौर पे पति पत्नी का नहीं बल्कि प्रेमी प्रेमिका के रूप में जाना जाता है। भगवान श्री कृष्ण के साथ कहीं भी उनकी पत्नियां की तस्वीर या मूर्ति नहीं मिलती। हर जगह श्री कृष्ण के साथ राधा ही नजर आती है। इसकी वजह यह है कि सोलह हजार एक सौ आठ पत्नियां पर राधा का प्रेम भारी था। यह बात भगवान श्री कृष्ण ने खुद रुक्मणी को बताई थी। अब रुक्मणी ने सोचा, ऐसा क्या है राधा रानी में जो कि मेरे पास नहीं है। तब रुक्मणी ने एक योजना बनाई और वह सवेरे सवेरे उठकर श्री कृष्ण के लिए भोजन तैयार कर उनको भोजन करवा दी। उसके बाद उन्होंने श्री कृष्ण के लिए दूध लाई। दूध ज़्यादा गर्म था जिससे श्री कृष्ण के हृदय में लगा और उनके मुख से निकला, हे राधे। ये सुनते ही रुक्मणी बोली, प्रभु ऐसा क्या है राधा जी में जो आपकी हर सांस पर उनका ही नाम होता है। मैं भी तो आपसे अपार प्रेम करती हूँ, फिर भी आप हमें कभी नहीं पुकारते। श्री कृष्ण ने कहा, देवी आप कभी राधा से मिली है? रुक्मणी बोली, नहीं। तो श्री कृष्ण बोले, जब तुम राधा से मिलोगी तब तुम्हें ये सवाल का जवाब मिल जाएगा। अगले दिन रुक्मणी राधा जी से मिलने का निश्चय किया और वह राधा जी से मिलने के लिए निकल पड़ी और चलते चलते उनके महल में जा पहुंची। रुक्मणी ने देखा उनके बाग में एक अत्यंत खूबसूरत स्त्री टहल रही थी। तब उन्होंने सोचा, यही राधा जी है, और वह उनके चरण छूने लगी। तभी वह सुंदर स्त्री बोली, आप कौन है? रुक्मणी ने अपना परिचय दिया और आने का कारण बताया। तब वह बोली, मैं तो राधा जी की दासी हूँ। राधा जी तो सात द्वार के बाद आपको मिलेगी। रुक्मणी ने सातों द्वार पार किए और हर एक द्वार पे एक से एक सुंदर और तेजवान दासी को देखकर वह सोचने लगी कि अगर उनकी दासियां इतनी रूपमान है तो स्वयं राधा रानी कैसी होगी। सोचते सोचते वह राधा जी के कक्ष में पहुंची। कक्ष में राधा जी को देखा तो वह अत्यंत रूपमान, तेजस्वी, जिनका मुख सूर्य से भी ज्यादा तेज चमक रहा था। रुक्मणी ने तुरंत उनके चरणों में गिर पड़ी। पर ये क्या, राधा जी के पूरे शरीर पर तो छाले पड़े हुए थे। रुक्मणी ने पूछा, देवी आपके शरीर पे ये छाले कैसे? तब राधा जी ने कहा, देवी कल आपने जो श्री कृष्ण को दूध दिए थे वो ज्यादा गर्म था, जिससे उनके हृदय पर छाले पड़ गए और उनके हृदय में तो सदैव मेरा ही वास होता है। तब रुक्मणी समझ गई कि दोनों का प्रेम आज बिछड़ कर भी कितना अमर है और मैं उनकी पत्नी होकर भी उनसे कितना दूर।